मैं आज the botanist channel की तरफ से आप लोगों को एक अनोखे पौधे के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिसका नाम सभी लोग शायद जानते होंगे। इस पौधे को, जिस पौधे को आप देख रहे हैं, पान जैसा इसका पत्ता है और इसमें एक फल लगा हुआ है वाइट कलर का। यहाँ भी फल दिखाई दे रहा है। तो इसको लीरी पीपर या पिपली बोलते हैं। यह लता के रूप में पाया जाता है। इसके छोटी पिपली भी बोलते हैं और एक इससे थोड़ा बड़ा होता है, उसे गज पीपर बोलते हैं। यह पौधा आप जो देख रहे हैं, यह लता के रूप में में फैला हुआ पौधा दिखाई दे रहा है। यह झाड़ीदार जैसा होता है। इसके फल और इसकी जड़ दवा के रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं। जैसे ये जो आप देख रहे हैं, ये इसके फल हैं। ये जब पक जाएगा तो ये काला कलर का हो जाएगा। यहाँ देख रहे हैं ये फल है। ये ठंड के मौसम में इसमें फल आ रहे हैं और ये उजला जो है पहले इसमें इसी कलर का होता है। जब ये धीरे धीरे इस समय बीतते जाता है तो इस कलर में ये बदल जाता है। इतने साइज़ का ये हो जाएगा। ये आप हरा कलर के देख रहे होंगे, इसे गज पीपर कहते हैं। यह सूख जाएगा और ब्लैक कलर का हो जाएगा। ये इस ठंडे के शुरुआती मौसम में यह इस पर फल आने लगते हैं और ये फल फूल साथ में ही रहते हैं इसके। यहाँ पर इस प्रकार पौधे में आप देख रहे होंगे। इसका उपयोग औषधि के रूप में काफ़ी प्रचलित है और काफ़ी फायदेमंद है। दो तीन इस पिपली को ले लें और ये पिपली है जिसका यहाँ पर ये हरा कलर का जो है रस, इसको दो तीन लेकर पीस लेने हैं और पीस कर सूखा हो या पाउडर बनाकर शहद के साथ चाटने से दमा, खांसी, सांस फूलना ठीक हो जाता है या पुराने से पुराने बुखार जो ठीक नहीं हो रहे हैं उसमें आप इसका उपयोग कर सकते हैं। दूध के साथ कुछ दिन तक तो बुखार ख़त्म हो जाए। उससे भी अधिक परेशानी हो तो यह एक कल्प होता है। कल्प मतलब पहले दिन एक पिपली मतलब एक पीपल को ले लें और पीस कर दूध के साथ उबाल कर उसको पी जाएं। दूसरे दिन दो, तीसरे दिन तीन, इस तरह करते करते ग्यारह दिन में ग्यारह पिपली और फिर एक एक कर घटाते हुए इक्कीसवां दिन में अंतिम करके पहले फिर ग्यारह, फिर दस, नौ, नौ, सात, छः, दो, इस तरह ख़त्म कर दें और तो इसको पिपली कल्प कहते हैं। इससे श्वास की बीमारियाँ बहुत फ़ायदा करता है तथा साथ में ही इम्यून पावर काफ़ी इसके उपयोग से बढ़ जाते हैं।
और ये अन्य इसका उपयोग थायराइड में भी तिरकुट एक इसका दवा बनता है, वो बनाकर कर सकते हैं। सर दर्द में भी काफ़ी ये उपयोगी होता है। तो ये पौधा अच्छी तरह से आप देख लें किस तरह है, पान के पत्ते की तरह है और इसमें फल इस तरह के हैं, एक कुछ दिन में पक जाएंगे। और ये जो फल है, फूल है पहले दो, फिर इधर फिर इधर, इस तरह है। आप अच्छी तरह पहचान लें और अपने स्वास्थ्य लाभ के लिए इस पौधे का उपयोग करें। तो अगर जो ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।